उत्तर कोरिया के सुप्रीम लीडर तानाशाह Kim Jong-Un को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है, जिसके अनुसार किम जोंग की सेहत काफी गंभीर है। हालांकि अभी तक इस बात की कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो किम जोंग की हालत लगातार खराब देखी जा रही है। बताया जा रहा है कि वो Brain Dead हो गए हैं। दक्षिण कोरिया की ऑनलाइन साइट जो उत्तर कोरिया की खबरें देती है, उसके मुताबिक 12 अप्रैल को किम हृदय तथा रक्त वाहिकाओं संबंधी प्रक्रिया से गुजरे हैं। दक्षिण कोरिया मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक स्मोकिंग और मोटापे के कारण किम को इन स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से जूझना पड़ रहा है। इसके अलावा मीडिया रिपोर्ट में बताया गया कि 15 अप्रैल को किम अपने दादा के जन्मदिन समारोह में भी शामिल नहीं हुए, जिसके कारण भी किम के स्वास्थ्य को लेकर चिंता जताई जा रही है। 15 अप्रैल को उत्तर कोरिया का एक महत्वपूर्ण त्योहार दिन देश के संस्थापक किम टू सुंग का जन्मदिन होता है। इस दिन किम की तरफ से किसी भी बात का आधिकारिक उल्लेख नहीं किया गया। विशेषज्ञ इस बात को लेकर अनिश्चित हैं कि आखिर अपने दादा के जन्मोत्सव पर किम क्यों नजर नहीं आए। इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था कि किम अपने दादा के जन्मोत्सव पर ना रहे। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक किम की अनुपस्थिति उनके स्वास्थ्य को लेकर अटकलों को जन्म देती है। गौरतलब है कि उत्तर कोरिया में तानाशाही के चलते प्रेस या मीडिया को लेकर किसी तरह की छूट नहीं है। ऐसे में वहां सिर्फ वही खबरें छप ऐसे में वहां सिर्फ वही खबरें छपती हैं जिसकी अनुमति सरकार उन्हें देती है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.